नमस्कार दोस्तों, मैं यूट्यूब चैनल super 7 से मोहित वैष्णव। दोस्तों, हम पढ़ रहे थे मारवाड़ का इतिहास। मारवाड़ के इतिहास में अब तक हमने मारवाड़ के आदि पुरुष, उनके बाद में छोटे कुछ शासक, उनके बाद में राव चुंडा, और राव चुंडा के बाद हमने शासक बने कान्हा, और कान्हा कान्हा के बाद रणमल जो शासक बने मारवाड़ में, उनके बारे में पढ़ा। फिर उसके बाद हमने मारवाड़ में और मेवाड़ में दोनों में रणमल का हस्तक्षेप पढ़ लिया था। और उसके बाद में हमने जोधा के बारे में, Rao Jodha जो रणमल के पुत्र हैं, उनके बारे में कुछ जानकारी ली थी कि जोधा चित्तौड़ से भागकर यहाँ कुम मंडोर आते हैं, मंडोर पर राणा चूंडा उन पे आक्रमण करते हैं, फिर जोधा काहूनी गांव बीकानेर चले जाते हैं और राणा चूंडा मंडोर पे आड़ा हिंगोला को नियुक्त कर देते हैं। यहाँ तक दोस्तों हमने पढ़ पढ़ लिया था। अब हम आज पढ़ते हैं राणा Rao Jodha के बारे में। Rao Jodha, दोस्तों Rao Jodha का जो कार्यकाल मिलता है वो हमें मिलता है 1438 से 1490। ये 1438 है वो रणमल की मृत्यु के बाद का है, जबकि 1438 में जोधपुर के शासक नहीं बनते रा, Rao Jodha. उनके लिए उसके बाद में उनको पंद्रह लगभग पंद्रह वर्षों तक संघर्ष करना पड़ता है और वो पहले काहूनी गांव में रहते हैं, जो हमने कल पढ़ पढ़ लिया था कि काहूनी गांव भाग कर चले जाते हैं। काहूनी गांव पड़ता है बीकानेर में, वहाँ चले जाते हैं। अब दोस्तों एक शासक मिलता है, वो शासक मिलता है जैसलमेर का। जो जैसलमेर का एक शासक मिलता है वो है रावल बर सिंह। रावल बर सिंह। जब Rao Jodha काहूनी गांव बीकानेर जाते हैं, उसके बाद में वो लगभग पंद्रह वर्षों तक संघर्ष करते रहते हैं, तो उस उस समय वो भटकते रहते हैं। तो रावल बर सिंह है वो जैसलमेर के शासक है, वो भी Rao Jodha को शरण देते हैं अपने राज्य में। तो ये घटना वैसे मिलती नहीं है कहीं पे, बट ये माना जाता है कि रावल बर सिंह ने भी Rao Jodha को शरण दी थी अपने राज्य में। जोधपुर के इतिहास में ये घटना मिलती है, पर बाकी कई इतिहासकारों का ये मानना, ये मानते नहीं है इतिहासकार। तो अब हम जोधा के बारे में जानते हैं।
Rao Jodha. Rao Jodha ने चौदह सौ अड़तीस में वहाँ चले गए काहूनी गाँव, उसके बाद में पंद्रह वर्षों तक संघर्ष किया। अब चौदह सौ तिरपन आ गया। चौदह सौ तिरपन में वो करते हैं मंडोर पर आक्रमण, और मंडोर पर आक्रमण करते हैं और वो आड़ा हिंगोला को हरा देते हैं। आड़ा हिंगोला उसको हरा देते हैं और मंडोर पर अधिकार कर लेते हैं। अब जो मेवाड़ के शासक हैं उस समय, मेवाड़ के शासक हैं राणा कुंभा। अब जब मंडोर मेवाड़ के अधीन था तो Rao Jodha ने जीत लिया। तो राणा कुंभा और Rao Jodha इनके मध्य संघर्ष होने लग गए, और ये संघर्ष पहले पंद्रह वर्षों में भी चले, उसके बाद में छोटे मोटे कुछ और अभियान भी होते रहे। कभी मंडोर मेवाड़ की सेना से, कभी जो मारवाड़ की सेना के बीच में संघर्ष होते रहे। तो दोस्तों जो हंसाबाई थी और हंसाबाई का भाई था रणमल, और रणमल से उत्पन्न हुआ था जोधा, और उधर हंसाबाई के पौत्र हो गया कुंभा। तो ये जो चल रहा था मेवाड़ मारवाड़ के बीच में संघर्ष, उसके बीच में हस्तक्षेप किया हंसाबाई ने, और जोधा और राणा कुंभा इनके मध्य में जो एक संधि करवाई गई, वो संधि करवाई गई आवल बावल की संधि। आवल बावल की संधि। दोस्तों ये संधि, इस संधि की काफ़ी इतिहासकार अलग डेट बताते हैं, जबकि ये सही संधि चौदह सौ तिरपन को ही हुई थी। कुछ इतिहासकार इसको चौदह सत्तावन बताते हैं, कुछ चौदह सौ चौपन और कुछ चौदह सौ बावन भी बता देते हैं, पर ये संधि चौदह सौ तिरपन को ही हुई थी। अब ये दो शासकों के मध्य हुई, मेवाड़ के शासक हो गए कुंभा जी और मारवाड़ के शासक हो गए Rao Jodha. अब इस संधि में क्या था कि पहली बात तो यहाँ यहाँ ये थी कि जहाँ तक आंवला, आंवले के पेड़ हैं, आंवले के पेड़ या जो पौधे होते हैं वो वहाँ तक होगा मेवाड़ का शासन या मेवाड़ का राज्य, और जहाँ से बबूल शुरू होते हैं, बबूल के पेड़, वहाँ से होंगे मारवाड़ के, मारवाड़ राज्य या मारवाड़ राज्य का शासन। पहली तो ये हो गई। दूसरी, एक गांव पड़ता है सोजत, और सोजत पड़ता है पाली में। उस गांव को ले मध्य में लेकर ये संधि हुई थी, यानी उस गांव से मध्य में लेके आंवले के पेड़ और बबूल बबूल के पेड़, उन दोनों के उसको मध्य में लेके इनका राज्य का सीमा निर्धारण किया गया था। अब इसमें एक मध्यस्थता हंसाबाई ने की थी। चौथी चीज मध्यस्थता इसमें होगी, तीसरी चीज है मध्यस्थता, वो हंसाबाई ने की। अब चौथी चीज श्रृंगार, श्रृंगार देवी, एक है श्रृंगार देवी, ये पुत्री हैं पुत्री हैं जोधा की। इसका विवाह होगा रायमल, जो पुत्र हैं कुंभा के। अब ये जो खूनी संघर्ष चल रहा था पंद्रह वर्षों के बीच में मेवाड़ की, मारवाड़ की सेना के मध्य, उसको इस संधि से काबू पा लिया गया। जो संधि हुई थी चौदह सौ तिरपन में कुंभाजी और जोधा के मध्य, और इसकी मध्यस्थता की थी हंसाबाई ने। तो ये मारवाड़ मेवाड़ की सीमा का निर्धारण हो गया। अब जोधा जी ने और क्या कार्य किए उनके बारे में जानते हैं। तो जोधा, ये मारवाड़ के बारे में आएगा कि जोधा ने मारवाड़ में क्या किया। पहला आता है कि चौदह सौ उनसाठ, फोर्टीन फिफ्टी नाइन, और ये भी डेट मिलती है कि बारह मई चौदह सौ उनसाठ को जोधा जी ने मेहरानगढ़ दुर्ग की नींव डाली, मेहरानगढ़ दुर्ग की नींव रखी। और ये नींव रखी, इसके, इसमें भी ये मिलता है कि करणी माता ने ये नींव रखी थी, करणी माता ने। और इस नींव में एक बलाई जाति का राजिया बलाई, इसको जीवित दफन किया गया था नींव के अंदर। तो मेहरानगढ़ दुर्ग की नींव डली बारह मई चौदह सौ उनसाठ को, और इसमें वार मिलता है रविवार, रविवार को ये नींव डाली गई थी। दूसरी चीज़, मेहरानगढ़ का जो कुंडली में नाम आया था वो आया था गढ़ चिंतामणि। जो इसका कुंडली का नाम आया था वो आया था गढ़ चिंतामणि। अब दोस्तों गढ़ चिंतामणि नाम से राजस्थान में दो दुर्ग हैं। जो बीकानेर का जो किला मिलता है जूनागढ़, जिसको बीकाजी की टेकरी नामक दुर्ग के पुनर्निर्माण से जूनागढ़ नाम दिया गया था, और ये जूनागढ़ नाम दिया रायमल ने, या फिर जूनागढ़ दुर्ग का बीकाजी की टेकरी नामक दुर्ग का पुनर्निर्माण करा के जूनागढ़ दुर्ग दिया गया। तो उस दुर्ग का नाम भी गढ़ चिंतामणि आया था। तो दो दुर्गों के नाम राजस्थान में गढ़ चिंतामणि से है, मेहरानगढ़ दुर्ग जोधपुर और जूनागढ़ दुर्ग बीकानेर। इन दो दुर्गों के नाम गढ़ चिंतामणि से है। आगे बढ़ते हैं मेहरानगढ़ दुर्ग के बारे में। अब ये दुर्ग है कि इसको ऊपर से देखते हैं तो ये भारत के नक्शे के समान है, भारत के नक्शे के समान दुर्ग दिखता है। अब ये दुर्ग है वो है पंचेटिया पहाड़ी पर, जो पहाड़ी मिलती है वो है पंचेटिया, और उसी पंचेटिया पहाड़ी का नाम है, पंचेटिया पहाड़ी का नाम ही है चिड़िया टूक पहाड़ी। यहाँ मिलता है कि चिड़ियाओं का डेरा लगा हुआ रहता था, तो चिड़िया टूक पहाड़ी।
इसी पहाड़ी का नाम है। ये पंचेटिया पहाड़ी वैसे नहीं मिलता, परंतु पंचेटिया पहाड़ी है उस पहाड़ी का नाम। अधिकतर इतिहासकार चिड़िया टूक ही लिखते हैं, पंचेटिया पहाड़ी भी उसका नाम मिलता है। दूसरी आगे बढ़ते हैं इसके बारे में। इस दुर्ग को मयूर ध्वज भी कहा जाता है, मयूर ध्वज। अब दोस्तों एक मैं आपको एक बात बताता हूँ कि इस दुर्ग का जब जब निर्माण कार्य पूरा हो गया तो एक मंडोर से ब्राह्मण को बुलाया गया और उसका दिल निकाल कर बलि दी गई थी और उस ब्राह्मण की जो छतरी बनाई गई थी वो मंडोर में बनाई गई थी। तो एक ब्राह्मण के बारे में भी मिलता है कि एक ब्राह्मण का धधकता हुआ दिल इसके बलि के रूप में काम में लिया गया। तो ब्राह्मण की छतरी जो बनाई गई वो छतरी बनाई गई मंडोर में। ठीक है दोस्तों, ये हो गया आपने जोधा जी ने जो मेहरानगढ़ दुर्ग का निर्माण कराया उसके बारे में। अब हम पढ़ते हैं आगे जोधा जी के बारे में। जोधा जी ने इस दुर्ग में, मेहरानगढ़ दुर्ग में चामुंडा माता का मंदिर बनवाया। चामुंडा माता का मंदिर बनवाया मेहरानगढ़ में। जोधा जी की माता का नाम मिलता है कोडम देसर। ये इनकी माता है कोडम देसर, और इन्होंने बीकानेर में कोडम देसर नाम का नगर बसाया था। तो एक आ गया कोडम देसर नगर, वो जोधा जी की माता ने बसवाया था, वो बीकानेर, बीकानेर में ये हो गया नगर। ठीक है दोस्तों, जोधा जी की पत्नी मिलती है Rao Jodha. Rao Jodha की दो पत्नियों के बारे में पढ़ते हैं। एक पत्नी है इनकी चांद कंवर। इस चांद कंवर ने जोधपुर में चांद बावड़ी का निर्माण करवाया। चांद बावड़ी इसका निर्माण करवाया जोधपुर में। और इनकी एक पत्नी मिलती है जसमा देवी। उस जसमा देवी ने रानीसर तालाब बनवाया, ये भी जोधपुर में ही। ये दोनों जोधपुर में बने हुए हैं, रानीसर तालाब और चांद बावड़ी। अब Rao Jodha के दो पुत्र, पुत्र तो वैसे काफ़ी हैं, बट दो पुत्रों के बारे में हम अलग से जानते हैं। एक है रा, राव बीका और एक है राव दूधा। ये वही दूधा जी हैं जो मीरा के दादाजी हैं। तो इनको, इन्होंने मेड़ता, मेड़ता में राठौड़ वंश की स्थापना की और बीका जी ने बीकानेर में। तो ये राठौड़ वंश की स्थापना होगी दो जगह और। फिर बढ़ते हैं अपन दोस्तों, एक पदमचंद सेठ था, ये सेठ था मेवाड़ का, और जिस समय ये संघर्ष चल रहे थे इनके और मेवाड़ के मध्य, तब एक ये सेठ मारवाड़ में आया था, तो इसको बंदी बना लिया गया और इसी के पैसों से जोधपुर में पदमसर तालाब बनाया गया था। यानी इसको लूट लूट के पदमसर तालाब बना दिया गया जोधपुर में। तो दोस्तों ये हमने जाना जोधा जी के बारे में कि जोधा जी ने मेहरानगढ़ बनवाया और चामुंडा माता का मंदिर मेहरानगढ़ में बनाया। उनकी माता का नाम मिलता है कोडमदेसर, कोडमदेसर ने कोडमदेसर नगर बनवाया बीकानेर में। आवल बावल की संधि के बारे में जाना और श्रृंगार देवी जो उनकी पुत्री थी, उनके उनका विवाह रायमल से हुआ, जो पुत्र थे कुंभा के, जोधा के दो पत्नियों के बारे में जाना और जोधा के दो पुत्रों के बारे में जिन्होंने राठौड़ वंश की अलग स्थापना की, और एक पदम सेठ जो मेवाड़ के थे उनके बारे में जाना। दोस्तों एक चीज़ मैं बता दूं आपको कि जो राव बीका थे, जिन्होंने बीकानेर में राठौड़ वंश की स्थापना की, उनको राज्य राज्य से राज्य छोड़ने या फिर अलग जगह स्थापना करने के बारे में जोधा ने सुझाव दिया था। हुआ यूँ था कि कब एक बार कुछ किसी अभियान पे जोधा जी और राव बीका दोनों साथ जा रहे थे, तो राव बीका का जो शौर्य देखा उन्होंने, उनकी जो तलवारबाजी, लड़ने का तरीका आदि सब कुछ देख के जोधा जी ने आगे चल के मारवाड़ में उत्तराधिकार के लिए युद्ध ना हो या फिर संघर्ष से बचने के लिए उन्होंने बीका जी को अलग स्थापना करने के लिए प्रोत्साहित किया था और इसीलिए राव बीका को अलग राज्य बनाने के लिए भेज दिया और उन्होंने बीकानेर बसाया बाद में, जो चौदह सौ पैंसठ में बसेगा, बीकानेर राज्य की स्थापना हुई। बीकानेर शहर की स्थापना की नहीं बोल रहा हूँ मैं, यहाँ बीकानेर राज्य की स्थापना के बारे में। इस सुझाव के बाद में राव बीका ने Rao Jodha से कुछ राजकीय वस्तुएं जैसे जोधा जी का भाला, उनकी तलवार आदि सब की मांग की थी और ये प्रेम पूर्वक बातचीत हुई थी सारी। तो उन्होंने जोधा जी ने उनको उसी समय देने के लिए कह दिया कि आप ये ले जाओ, परंतु राव बीका ने कहा अभी मेरे मैं इन चीज़ों को नहीं लूँगा, जब आपकी मृत्यु हो जाएगी उसके बाद में मैं आकर मेहरानगढ़ दुर्ग से इन चीज़ों को ले जाऊँगा। और यही बाद में जो राजकीय वस्तुएं हैं ये बीकानेर और जोधपुर में संघर्ष का कारण बनेगी। तो ये हम बीकानेर के इतिहास में पढ़ेंगे और उसके बाद अभी हम जोधा जी के बाद के शासक हैं उनको हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ते हैं दोस्तों। तब तक के लिए नमस्कार। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल super 7 को सब्सक्राइब करें। नमस्कार दोस्तों।